हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। देखिए, आज हम लोग ग्रुप डी का किस तरह से वेट का टेस्ट होता है और फिजिकल किस तरह से होता है, इस बारे में हम लोग वीडियो के माध्यम से ग्राउंड पर किस तरह से ये मेरा रिकॉर्डिंग किया हुआ है और इससे इस ग्राउंड पर मेरा भी फिजिकल हुआ था और जिसमें मैं क्वालिफाई हुआ था। आपके लिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले ये होता है कि ये पटना के jagjiwan stedium Danapur में है। jagjiwan stedium में पटना बोर्ड का ये इसमें दौड़ होता है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले इसमें वेट को उठाया जाता है और यहाँ पर देखिए सेंसर लगा होता है और जो कि आपके बाहों में एक सेंसर लगा होता है, चिप लगा होता है जो कि ये रीड करता है। तो यहाँ से आपको वेट को उठाना है और 100 मीटर के दूरी पर दो मिनट में आपको जाना होता है, जो कि आप इजीली यहाँ से वेट उठा सकते हैं। क्योंकि देखिए, जहाँ पर ये रखा होता है, ये टेबल पर रखा होता है, इसमें बालू भरा होता है और देखिए कैसे इजीली ये लोग बच्चे उठा ले रहे हैं। और आपको ये ध्यान देना है कि गिरना नहीं चाहिए, गिर जाता है तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। क्योंकि बहुत लड़के क्या करते हैं कि दौड़ने लगते हैं। देखिए ये ये लड़का जो है कितना पैदल एकदम जा रहा है, लेकिन कभी भी फेल नहीं होगा। तो इसलिए आपको कभी भी दौड़ना नहीं है, आप उठाकर आराम से जा सकते हैं। क्योंकि दौड़ने के पीछे रीज़न ये है कि आपको गिरने का डर रहेगा। दूसरा है कि आपको इस वेट को, वेट के टेस्ट करने के बाद में फिर उसी समय देखिए कि इस रनिंग के लिए यहाँ पर ला दिया जाएगा। तो आप वेट लेकर दौड़िएगा तो हो सकता है कि पैरों में मोच आ जाएगा, चाहे कुछ और प्रॉब्लम हो सकता है, तो फिर आप रनिंग आपसे नहीं हो पाएगा। इसलिए आप दौड़िएगा मत, आराम से इसको ले जाना है। और जैसे ही जैसे ही ये वेट का टेस्ट हो जाता है तो उसके बाद देखिए इस बैच को रनिंग के लिए यहाँ पर इधर खड़ा कर दिया जाएगा, जो कि हम दूसरा वीडियो के माध्यम से उसको समझेंगे कि रनिंग कितना टाइम में और कौन राउंड के कितना टाइम में लगता है और कितना टाइम में करना चाहिए, जिससे कि आप 100% क्वालिफाई के गारंटी ले सकते हैं। तो आप लोग चलिए दूसरे वीडियो में हम समझते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से अब जानेंगे कि रनिंग के एक राउंड में कितना टाइम लगता है। और आप देखिए इस दौड़ को यहाँ से देखते हुए भी और यहाँ पर टाइमिंग का भी आप ध्यान दीजिएगा कि देखिए ये टोटल जो वीडियो है वो चार मिनट सैंतालीस सेकंड का है, लेकिन आपको चार पंद्रह का रनिंग है तो आपको पता चल जाएगा कि चार पंद्रह में इतना बच्चों में से कितना लोग रनिंग कर पाया और कि, कितने राउंड में, एक राउंड में कितना टाइम लग रहा है, आपको यहाँ से पता चलेगा। तो आप इसको भी ध्यान देते रहिएगा कि कितना पहला राउंड में कितना टाइम लगता है, दूसरा राउंड में कितना लगता है, तीसरा राउंड में कितना लगता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि देखिए यहाँ से आपको रनिंग स्टार्ट हुआ, तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि इस जो ये जो बांस ये बाउंड्री किया होता है, इस बाउंड्री के सटके ही आपको दौड़ना होता है। मतलब कि आप बाउंड्री के सटके दौड़िएगा तो आपको कुछ सेकंड का जरूर टाइमिंग बच जाएगा, लेकिन आपको भीड़ में कभी भी आपको उलझन उलझना नहीं है। जब भी आपको भीड़ आता है तो साइड से कट के हो सकता है निकलने का कोशिश कीजिए।
नहीं तो फिर उस उसमें भी कुछ से सेकंड का टाइमिंग आपका लॉस होता है। आप यहाँ से दूर से दौड़िएगा तो फिर उसमें भी टाइमिंग थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस हो जाता है। तो ये ग्राउंड जो है 333 से मीटर का ये ग्राउंड है, जो कि तीन राउंड का ही होता है jagjiwan stedium का। तो इसमें और बहुत सारे बोर्ड में क्या है कि 250 मीटर का ग्राउंड है, जिसमें कि चार राउंड दौड़ना होता है। चार राउंड में ये सिचुएशन होता है कि आप तीसरा और चौथा राउंड में ये पते नहीं चलता है कि कौन लड़का का दूसरा राउंड हुआ है, किसका तीसरा राउंड हुआ है, किसका चौथा राउंड हुआ है। तो आपको उसमें राउंड का भी ज़रूर ख्याल करना है। देखिए इसमें पहला जो बच्चा है वह एक मिनट चार सेकेंड में ये पार कर दिया। यहाँ पर एक मैट लगा होता है और आपके पैरों में चिप लगा होता है, जिससे कि ये ये मैट जो होता है रीड करना होता है और मैट पर पैर रखना बहुत ज़रूरी होता है, तभी वो रीड कर पाएगा। तो इसलिए इस बात को भी ध्यान देना है आपको, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक जो है एक मिनट और चौबीस सेकेंड में लगभग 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 सारे लोग पास कर गए हैं, मतलब कि एक तो आप एक राउंड, पहला राउंड जो होता है उसमें तेज़ी से दौड़ना होता है, नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड में आप दौड़िएगा तो एक पहल का राउंड में अच्छा होता है, और दूस क्योंकि उसमें एनर्जी भी ज़्यादा होता है। और दूसरा राउंड में, दूसरा राउंड दौड़ने समय थोड़ा सा एक नॉर्मल आप स्पीड से दौड़िए, लेकिन तीसरा राउंड में आप एकदम स्प्लिंट मारने की कोशिश कीजिए। खास कर से आप जब यहाँ पर जाते हैं, इस ग्राउंड के आधा तक चल जाते हैं और आधा ग्राउंड आपको दौड़ना होता है तीसरा राउंड में, तो आपको एकदम तेज़ी से दौड़ना होता है। आप ये मत सोचिए कि मेरे में एनर्जी नहीं है, पैर नहीं चल रहा है। हो सकता है कि आपका एनर्जी लॉस हो जाता है, बहुत ज़्यादा मन नहीं करता है कि आगे आप पैर फेंकें। पैर पैर यदि फेंकते भी हैं तो आपको नहीं पैर फेंकाता है, लेकिन फिर भी उसमें आपको लगे रहना है। मेन बात है कि देखिए आपको अब आप एक हज़ार मीटर के दौड़ नहीं कर सकते हैं तो फिर आप आप आपका एनर्जी लेवल क्या है, आपका आप किस तरह से आप आप इस धरती पर हैं। आप मानिए कि आप इस तरह से मान के अपना मोटिवेशन बनाए रखिए। देखिए दूसरा राउंड में है कि दो सैंतीस या दो अड़तीस में लगभग सारे लड़के पास कर गए हैं। तो इस तरह से और और भी बच्चे हैं पीछे, लेकिन उन लोगों का तीसरा राउंड जैसे ही होगा तो हो सकता है कि उन लोगों को ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इसलिए आपको अपने पे ध्यान देना है और अपने आप को दौड़ते रहना है। आप दूसरे बच्चों को देखिए मत देखिएगा, क्योंकि उसमें हो सकता है कि कोई दूसरा राउंड वाला भी हो, तीसरा राउंड वाला भी होगा, तो उससे आपको धोखा हो सकता है, ठीक है। तो और अगला वीडियो में हम ये लाएंगे कि आ, किस तरह से यदि किसी किसी को पैर में पेन हो जाता है या कोई और प्रॉब्लम होता है तो आप उसको कमेंट भी कीजिएगा, और पेन का छुटकारा कैसे पाया जाए तो उसके लिए हम एक दूसरा वीडियो में बात करेंगे। अब तीसरा राउंड में बहुत तेज़ी से आप दौड़ने कुछ से देखिए, जैसे कि बहुत लोग है कि तीन छत्तीस में, तीन चालीस में ये सब मारने लेते, ये सब बहुत जो तेज़ दौड़ रहे थे उनके लिए है। हो सकता है कि इन लोगों का दौड़ बहुत अच्छा है इसलिए है, लेकिन लगभग जो एवरेज स्टूडेंट होता है वह तीस, तीन पचास, तीन चार मिनट तक दौड़ लेता है, ठीक है। ठीक है, इस तरह से भले आप एकदम तेज़ी से चल के और मैट पार करके ही आपको भले गिर जाना है, ग्रुप डी के दौड़ में कोई मरता नहीं है। इसलिए आपको ये मैं ध्यान देना है कि मेरे शरीर में अब एनर्जी नहीं रह गया है, पैर नहीं चल रहा है, पैर में पेन हो गया। अरे भाई कुछ भी हो जाए लेकिन आप दौड़ो तो सही, आप कम से कम मैट के पार करके ही कम से कम गिरो, उसमें आपका कोई एनर्जी ख़त्म नहीं होगा। आप इतना मोटिवेशन बनाए रखो, क्योंकि ग्रुप डी में आपके लिए हो सकता है कि ये जो एग्ज़ाम है आपके लिए लास्ट होगा, या हो सकता है कि आप दूसरे एग्ज़ाम के लिए अब ग्रुप डी जैसे ही आप इसको ज्वाइन कीजिएगा तो आप इसका आपका मोटिवेशन लेवल बहुत बढ़ जाता है। इसलिए मेरे भाई दौड़ते रहना है, प्रैक्टिस छोड़ना नहीं है। देखिए एक से हो सकता है कि आपको दस दिन पंद्रह दिन का आपको पीईटी में टाइम है, लेकिन उतना दिन आपको कम नहीं है। पिछला बार भी दो हज़ार अठारह जब हुआ था तो उस समय भी इतना ही टाइम मिला था। तो आप इतना प्रैक्टिस करते रहिए कि आपको कोई भी प्रॉब्लम मत है। आप सुबह में और शाम को दोनों टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं। सुबह में क्या कीजिए कि आप, आप एक हाफ, यदि आप दौड़े नहीं है पहले से तो हाफ बचाने के लिए आप दौड़ सकते हैं। तीन किलोमीटर पाँच किलोमीटर आप दौड़िए, जिसमें कि आपको पैर से थोड़ा सा मजबूत होइएगा, हाफ आपका पचेगा। तो आपको बस खाना है, पीना है और आपको दौड़ते रहना है। कम से कम दस पंद्रह दिन का तो बात है यार, उसके बाद तो फिर आपको लाइफ में अब दूसरा तैयारी करते रहिए, आप अपना मोटिवेशन छोड़िए, मैं दूसरा तैयारी करते रहिएगा, ठीक है। हम, हम इसको नया वीडियो में आपको बताएंगे कि कितना ग्रुप डी के सैलरी अभी मुझे मिल रहा है और पहले कितना मिलता था, मतलब जब हम ज्वाइन किए थे तो उस समय कितना सैलरी था और आज कितना सैलरी है। और, और आगे अभी चौ दो हज़ार छब्बीस में नया पे कमीशन जब एट पे कमीशन आएगा तो उस समय ग्रुप डी के सैलरी कितना हो जाएगा, तो मान के चलिए कि ग्रुप डी से की सैलरी उस समय छत्तीस हज़ार के आसपास में हो जाएगा। तो उस वीडियो हम डिटेल में बताएंगे, तब तक इस वीडियो का रनिंग आप अच्छे से कीजिए और ज़रूर आप क्वालिफाई होजिए। यही आपका और हम लोग का लक्ष्य है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्वालिफाई कीजिए ग्रुप डी में, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक है आप लोग के लिए। और मेरे इस चैनल पर यदि नए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। धन्यवाद।